बाबू बाबू से बाबू हो गया यानि बाबू को बोलते हैं जिसमें इसे बाबू आ रही है यह अंग्रेजों की दिया हुआ हमारे लिए एक तमगा है भारत में बाबू नाम बहुत चलता है बाबू सबको कहते हैं जैसे आओ बाबू जी आओ या और बावू किया हल है जो बड़े अफसर होते हैं उनको भी बावू कहते हैं जो सरकार में नेता होते हैं उनको भी बावू कहते हैं बड़ा बावू छोटा बावू यानि जो सबसे बड़ा है सबसे बड़ा बावू और जो छोटा है छोटा बावू यहाँ जो बावू करेक्टर है वो करेक्टर तब का है जब मैं इंजिनिरिंग कर रहा था इंजिनिरिंग करते हुए मैं पढ़ता था उससे पहले मैं बिजनिस करता था अपना हमारा बिजनिस था अभी भी है तो दिल्ली में टूसन का बहुत अच्छा पैसा मिल जाता है अब बिनिस्वाला दिवांक मेरा था तो मैं पड़ता था और टूसन भी लेता था उस समय लगबग आज से 25-30 साल पहले एक घंटा पढ़ाने का सवा सुरुपे मिलता था सवा सुरुपे बहुत बड़ी एमाउंट होती थी उस समय और अगर दो घंटे पढ़ा दिये किसी घर जागे तो धाई सुरुपे हो गए आपकी पॉकिट पनी बहुत बढ़िया हो गई खर्चा बहुत कम होता था उस समय इस्कूटर से आना जाना या बाइक से आना जाना और उपर से खादेदारी अलग होती थी कॉफी चाय बिस्कूटर काजू बादाम रिच लोग पैसे वाले लोग है ऐसे ही एक पैसे वाले लोग यहाँ वैस्ट दिल्ली के अंदर जो पा उन्हें पता था कि भारत पाकिस्तान बटने वाला है तो उन्होंने दस साल पहले से ही सेटलमेंट की यानि विस्थापन की तियारियां सुरू कर दी थी और वो अपना सामान बेच बाज के बड़े मज़े से यहाँ आके स्थापित हो गे उसी मैसे एक फैमिली थी आज की बहुत सारे लोग हैं जो रिफ्यूजी हैं और सारे अरपती हैं क्योंकि सब नहीं आकर हैं बिजनिस किया है पाद में कुछ सर्विस पे भी आगे और नेतागरी में चलेगे पालिटिक्स में चलेगे वहां और उन्होंने अच्छे पैसे कमाए है तो वह फैमिली तो टूसन ब्यूरो से कॉल आई कि आपको वहार टूसन पढ़ाना है, मैं वहार टूसन पढ़ाना गया, तो मैं अपना टूसन पढ़ाता था, वो बाबू बीच मैं टूसन पढ़ाते समय, कौफी, चाय, जो डिमांड आपकी है, पिस्ता, बादाम, जो भी बढ़िया से बढ कि वो रिच लोग थे, पैसे कोई कमी नहीं, तो उनकी मिठाई भी बढ़िया होती थी, दिल्ली की बैस, वो लेक्ट आता था, तो मैं वहाँ चायनास तरगार करता था, वो लड़का कभी-कभी आता था, कोई कभी नहीं आता था, मेरा बड़ा प्रिया स्टुडेंट था, ब बाबू को गाली भी बगते थे, बाबू को जो जो सचिला के भी, तो बाबू को इनमलियेट करते थे, यानि कि बाबू को इस तरह से टीट करते थे, कि बाबू का कोई अस्तित भी नहीं है, बाबू उनका नौकर था, पूरे 24 घंटे का नौकर, उन्हीं के घर में रहता थ सुबह उठता होगा तो सुबह से लेकर रात तक जब तक आखिरी आदमी सोता होगा तक तक वो काम करता होगा और जब पहला आदमी उठता होगा तक उसकी सेवा में लग जाता होगा सारे काम उसके जुम्में धक भी जाता होगा चटचड़ा भी जाता होगा तो गालियां भी खाता था सारी चाय वो वो वरत है या आदमी है सब उसको बहुत गंदे तरीके से बुलाते थे टीट करते थे मैं उसका वैवार देखता था क्योंकि वैवार देखने की अदत बच्पन से मेरे अंदर पहले से डबलब हो चुकी थे तो एक दिन वो ललका था नहीं जिसको मैं पढ़ा रहा था बाबु मेरे लिए चाय वगरा लेके आया तो मैंने बाबु से कहा कि बाबु तेरे को ये इतना भद्दा भद्दा बोलते हैं गाली भी देते हैं और ये तेरे को क्या क्या नहीं बोलते हैं तो उनकी सेवा में लगा रहता है तो तेरे को परिशान ही नहीं होती तेरे अंदर कोई पीड़ा कोई तेरे अंदर छोब या तेरे अंदर कोई इर्षा या जलन या बदला लेने का तेरे अंदर कुछ आता नहीं है क्या मेरी क्योंकि मैं भी यसे उनका नौकर और बाभू भी नौकर बस इतना फरक था कि मैं Intellectual नौकर था, क्योंकि मैं बढ़ाई के छेट में था, तो मैरी एक इच्छत थी क्योंकि मैं गुरू था, तो मुझे आप कहे के बोला करते थे मैं तो उनका टीचर हूँ, ये बात वो जानते थे, सबी जानते हैं, तो बाबू की आँख में थोड़े से आंसु आये और बाबू बोला कि मुझे बहुत बैसानी होती है, ऐसे ऐसे बोलते हैं और मैं अपना काम बड़े से इसे करता हूँ, और ये मुझे जानवागी तरह तो मैंने का तू यहां पड़ा हुआ क्यों है, मजबूरी है, मेरे गाउं में काम नहीं है, मुझे पैसी जोत है, तो मैंने का तू अपने इस कड़वा हाट को जलन को कैसे निकालता है, अब उसके आंखों के आंसु थोड़े से सूख गए और उसके चैरे पर थोड़े सी चमक आई, क्यारा, आप किसे कहेंगे तो नहीं, मैंने का मैं नहीं कहूंगा, क्यारा, मैं इनकी चाय में थूख देता हूँ, मैं इनके खाने में थूख देता हूँ, मैं जब लेटिन करके आता हूँ, तो टट्टी के हाथ नहीं दोता, मैं बनाते बनाते, अगर मेरा हाथ कहीं गंद की जिगह है तो मैं गंदे से ही बना देता हूँ खाना आटा मैं ऐसी हाथों से मान देता हूँ तो मैंने बाभू अगर किशन तुझे पकड़ लिया क्या रख क्या कर लेगे मेरी नौकी चले जाएगी कोई और मिल जाएगी इन पर काम तो होने से रहा तो मैंने का जब तुझ मेरी चाय लाता है तो क्या उसमें भी ऐसी करता है क्या नहीं जो चाय मैं आपको देता हूँ आपने वही चाय पीनी है आपने कप नहीं बदलना है कप बदलोगे तो जो मैदारी आपकी जो आपको पगड़ा दिया वो आपका बाकी आपने कोई टच नहीं करना है तो मैंने बड़ा विशम से देखा उसको इसने एक बड़ा सा अजीब सा तरीका निकाला हुआ है तब मुझे समझ में आया कि यह जो जिनको हम दवा कुछला हुआ या जो छोटा या जो गरीव या मजबूर लोग बोलते हैं ये अपना कही न कहीं बड़ा ले लेते हैं खाने में थूपके, चाय में थूपके या लेटिन की हाथ ना धोके या काम को खराब करके, या पैटॉल बेचके या गाड़ी तोड़के या गाड़ी का एक्षजेंट करके या कोई सामान को छोटे मुझे सामान को इदरदर करके खुर्दबूर्द करके या कहीं काम को बिगाड़के मतलब अपने ये मन को उसका बदला ले लेते हैं इसका मतलब यह है कि अशान्ति अगर आप फैला होगे तो अशान्ति आपको रिटर्न में मिलेगी ही अगर आप गाली दोगे तो गाली का रिटर्न गाली मिलेगा ही क्योंकि बाबू ने विपस्ना तपस्या साद्र नहीं किये है बाबु एक नौकर है बाबु नहीं जानता बाबु ये जानता है कि जैसा वहवार किया है उसके अंदर वैसा ही आएगा और वो वैसा ही बताएगा वैसा ही करेगा तो बाबू जैसे हजारों लाखों करोडों लोग हैं जो किशी ना किशी तरीके से अपने मन को ठंडा ठीक कर लेते हैं काम बिगाड़ कर इसलिए अगर आप उनसे इडिशा रखेंगे जिनसे काम ले रहे हैं अपने एंप्लॉई से तो ये गारंटी है कि वो आप से उससे ज nerी हैं उनकी तो समझ का क्योंकि अगर उनमे समझ होती तो वो आपके नोकर नहीं होते हैं अगर उनमे समझ होती तो वो आपकी गाली नहीं खारे होतें तो इसलिए ये ध्यान दखें जैसा भगवान बुद्ध नहीं कहा था कि वیर से वैर सांत नहीं होता, दुस्मनी स दोस्मनी सांत नहीं होती, कटूता से कटूता सांत नहीं होती, कठोटा से कठोटा सांत नहीं होती, अगर आप मिस्भेव करेंगे, गाली बखेंगे, तो उससे आपको रिटन में गाली ही मिलेगी, रूप बदल जाएगा, समय बदल जाएगा, तरीका बदल जाएगा, आपक को देते हैं उस वेवार के बदले को एकटा करके सारा वेवार आपको एक दिन दे जाते हैं इसलिए पूरी दुनिया के अंदर आशान्ती का लेवल बढ़ता जा रहा है इसको शान्त करने का एक तरीका है कि आप भगवान बुद्ध की विपस्णा करें साधना करें और अपन अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में करके आगे बढ़नी चाहिए या प्रिंट में किताब में चाबनी चाहिए या इसकी जो लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं आप यूटूब पे चला सकते हैं अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिसल लेने की बिलकुल भी जरूरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सबका है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सों का है उन्ही की बात को सलभासा में बताते हैं हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद संखन शरनं गर्चा में बतां शरनं गर्चा में संखन शरनं गर्चा में संखन शरनं गर्चा में